यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं कि हमें HDFC bank ने तीन credit card ऑफर किया है एंड ये credit card अप्रूव हो चुके हैं। मैं इनमें से जो भी credit card चाहूँ यहाँ पर इंस्टेंट ले सकता हूँ। एंड यहाँ पर लकली मुझे इस credit card को लेने के लिए कोई भी ज्वाइनिंग फीस पे नहीं करना है एंड कोई भी इनकम प्रूफ भी नहीं देना है। दोस्तों HDFC bank के क्रेडिट कार्ड्स इंडिया के बेस्ट क्रेडिट कार्ड्स माने जाते हैं। ऐसे में अगर आपको भी HDFC bank के साथ एक credit card लेना है ना, then इस video में एंड तक बने रहिएगा। इस video में हम आपको HDFC bank के credit card को अप्लाई करने से लेके अप्रूवल तक का पूरा प्रोसेस आपको लाइव करके दिखाएंगे। एंड यहाँ पर आपको जो भी क्रेडिट कार्ड्स ऑफर किए जाएंगे उनके benefits, charges and complete information video में हम आपको आगे बताएंगे। अभी HDFC credit card apply करने के लिए आपको हमारे video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में HDFC credit card apply का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप HDFC bank के वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले कंप्लीट अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, यहाँ पर पैन कार्ड का नंबर फिल करना है इन बॉक्सेस में एंड then get OTP पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर भर के व्यू the best card पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपसे कुछ पर्सनल डिटेल्स मांगे जाते हैं। सबसे पहले आपको अपने नाम का फर्स्ट नेम यहाँ पर डालना है, मिडिल नेम यहाँ पर डालना है, है तो वरना आप छोड़ भी सकते हैं, एंड लास्ट नेम यहाँ पर भरेंगे। नीचे यहाँ पर आपको आपका जेंडर बताना है, मेल फीमेल जो भी है आप सेलेक्ट करेंगे। उसके नीचे यहाँ पर आपको आपका डेट ऑफ बर्थ बताना है, यानी जन्म तिथि, तो डेट यहाँ पर भरेंगे, मंथ यहाँ पर भरेंगे एंड ईयर यहाँ पर फिल करेंगे। Then नीचे यहाँ पर आपको आपका पर्सनल जो ईमेल आईडी है यहाँ पर फिल कर देना है। एंड नीचे यहाँ पर आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप के अंदर सेलेक्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। एंड अगर आप कोई जॉब करते हैं then salary select करेंगे, खुद का बिजनेस या फिर काम करते हैं तो self employed, student, housewife, retired person जो भी है अपने हिसाब से आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप सैलरी सेलेक्ट करते हैं तो नीचे यहाँ पर आपको अपने कंपनी का नाम भरना है, कंपनी में आपका क्या पोस्ट है यहाँ पर आप बताएंगे एंड आपका जो भी वर्क ईमेल आईडी है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। वहीं अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको आपके बिजनेस का या फिर कंपनी का नाम कंप्लीट फिल करना है एंड यहाँ पर आपको अदर्स वाले ऑप्शन पर टिक कर देना है। Then यहाँ पर आपको your current designation का ऑप्शन मिलेगा, इस पर एक बार आप क्लिक करेंगे एंड आप जो बिजनेस करते हैं वो पार्टनरशिप में है या फिर आपका खुद का है, उस हिसाब से जो भी आपका पोस्ट है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। अगर खुद का है तो आप यहाँ पर ओन सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे आपसे जीएसटी मांगा जाता है, आप इसे चाहे तो भर सकते हैं वरना छोड़ दीजिएगा। एंड नीचे यहाँ पर आपको आपका जो वर्क ईमेल आईडी है कंप्लीट फिल करना है। अभी नीचे यहाँ पर आपसे एड्रेस मांगा जाएगा, बेसिकली यहाँ पर आपको अपना कम्युनिकेशन एड्रेस फिल करना है। इसी एड्रेस पे आपका credit card सेंड किया जाएगा। यहाँ पर आपको एक इक्विफैक्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस वाले ऑप्शन को अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो आपके पैन कार्ड से या फिर आपका जो डॉक्यूमेंट है उससे जितने भी एड्रेस लिंक होते हैं वो सारे एड्रेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। सो अगर आप इनमें से कोई एड्रेस पे आप credit card को मंगाना चाहते हैं तो इनमें से आप एड्रेस सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कोई दूसरा एड्रेस देना चाहते हैं जो आपको इसमें नहीं दिख रहा है then आपको एंटर मैनुअली का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसको आप सेलेक्ट करेंगे। एंड यहाँ पर complete address line one, address line two and address line three में कंप्लीट एड्रेस फिल करेंगे। एंड यहाँ पर पिन कोड आप अपना डालेंगे। एंड यहाँ पर आप सिटी पे क्लिक करके अपना सिटी जो है सेलेक्ट करेंगे एंड रेसिडेंस टाइप वाले ऑप्शन पे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। एंड आप ये जो एड्रेस दे रहे हैं वहाँ पर आपका खुद का घर है, कंपनी प्रोवाइडेड है या फिर आप रेंट पे रह रहे हैं, जिस हिसाब से भी है आप अपना यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे।
अगर आप ऊपर इक्विफैक्स वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके यहाँ से एड्रेस को सेलेक्ट करते हैं देन आपका जो कंप्लीट एड्रेस है यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बेसिकली यहाँ पर आपको नीचे आना है एंड यहाँ पर आपको सिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सिटी सेलेक्ट कर लेना है एंड रेसिडेंस टाइप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपका घर खुद का है, कंपनी प्रोवाइडेड है या फिर आप रेंट पे रहते हैं, अपने हिसाब से आप सेलेक्ट करेंगे। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आपने जो एड्रेस सेलेक्ट किया है ऊपर या फिर आपने जो एड्रेस भरा है, अगर यही वाला एड्रेस आपका परमानेंट एड्रेस है यानी आधार कार्ड वाला एड्रेस है देन आप यहाँ पर येस पे टिक रहने देंगे, वरना आपका आधार कार्ड वाला एड्रेस अगर दूसरा है तो एक बार इस पर क्लिक करके नो कर लेंगे। एंड यहाँ पर नीचे आके आप इक्विफैक्स से या फिर एंटर मैनुअली पे क्लिक करके आप अपना कंप्लीट जो आधार कार्ड वाला एड्रेस है यहाँ पर फिल कर लेंगे। यहाँ पर सभी एड्रेसेस को फिल करने के बाद चेक बेस्ट ऑफर्स पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में अगर आप क्रेडिट कार्ड्स के लिए एलिजिबल होंगे देन आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। वहीं अगर आपका क्रेडिट हिस्ट्री बढ़िया नहीं होता है देन आपको यहाँ पर क्रेडिट कार्ड लेने के लिए इनकम प्रूफ अपलोड करना होगा। उसके लिए आपके सामने कुछ ऐसा पेज खुल करके आ जाएगा। अगर आपका अकाउंट है, आप अकाउंट स्टेटमेंट देना चाहते हैं देन पहले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। बट अगर आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न यानी आईटीआर अपलोड करना चाहते हैं देन यहाँ पर आप दूसरे वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। इस पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे and okay proceed to verify income online पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपको आपका इनकम प्रूफ यानी आईटीआर अपलोड करना होगा। एंड अगर आप क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल होंगे तो आप जितने क्रेडिट कार्ड्स के लिए एलिजिबल होंगे उन सभी क्रेडिट कार्ड्स का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले HDFC bank के जो बेस्ट कार्ड है जो कि आपको ऑफर किया जा सकता है उनके बारे में आप थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन जान लीजिए ताकि आपको यहाँ पर कार्ड सेलेक्ट करने में कोई भी दिक्कत ना हो। सबसे पहले आता है HDFC bank का इंडियन ऑयल क्रेडिट कार्ड। इस क्रेडिट कार्ड का ज्वाइनिंग एंड एनुअल फीस पाँच सौ रुपये है। एंड यहाँ पर कुछ की फीचर्स के बारे में बात करें तो 50 लीटर तक का यहाँ पर फ्यूल आपको हर साल बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा सकता है। एंड यहाँ पर अगर आप इंडियन ऑयल के आउटलेट से फ्यूल परचेज करते हैं तो आपको पाँच परसेंट तक का यहाँ पर फ्यूल पॉइंट्स देखने को मिलेगा। एंड एक महीने में मैक्सिमम ढाई सौ फ्यूल पॉइंट आपको मिलेगा। एंड अगर आप ग्रॉसरीज या फिर बिल पेमेंट में भी खर्च करते हैं तो यहाँ पर भी आपको पाँच परसेंट तक का फ्यूल पॉइंट मिलेगा। एंड हर एक डेढ़ सौ के स्पेंड पे आपको यहाँ पर एक फ्यूल पॉइंट देखने को मिल जाएंगे। दूसरा है HDFC bank का फ्रीडम क्रेडिट कार्ड। इस क्रेडिट कार्ड का भी ज्वाइनिंग एंड एनुअल फीस पाँच सौ रुपये है। एंड यहाँ पर आपको टेन एक्स कैश पॉइंट्स मिलते हैं अगर आप Big Basket, Book My Show, OYO, Swiggy, Uber इन सभी जगहों पे आप ट्रांजेक्शन करते हैं तो। एंड यहाँ पर आपको फाइव एक्स कैश पॉइंट मिलते हैं अगर आप ई एम आई पर ट्रांजेक्शन करते हैं तो। एंड हर एक डेढ़ सौ के खर्च पे आपको यहाँ पर एक कैश पॉइंट देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर एक कैश पॉइंट का वैल्यू पंद्रह पैसों का होता है। तीसरा नंबर है HDFC का मनी बैक क्रेडिट कार्ड। इस क्रेडिट कार्ड का भी ज्वाइनिंग एंड एनुअल फीस पाँच सौ रुपये है। एंड इस क्रेडिट कार्ड के कुछ बेनिफिट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर हर डेढ़ सौ के खर्च पे आपको दो रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिल जाते हैं। वहीं अगर आप इस क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन खर्च करते हैं तो आपको टू एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा, यानी हर डेढ़ सौ के खर्च पे चार रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिल जाएंगे। एंड यहाँ पर अगर हर तीन महीनों पे आप पचास हजार का खर्च करेंगे तो आपको पाँच सौ रुपये का गिफ्ट वाउचर भी मिल जाता है। एंड लास्ट और सबसे बेस्ट HDFC bank का क्रेडिट कार्ड है मिलेनिया क्रेडिट कार्ड। अगर ये क्रेडिट कार्ड आपको ऑफर किया जाता है ना देन आप आंख मूंद के इस क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट कर लेना, बिकॉज बाकी सारे जो क्रेडिट कार्ड्स हैं इनसे सबसे बेस्ट ये क्रेडिट कार्ड आपको ऑफर प्रोवाइड करता है। इस क्रेडिट कार्ड का ज्वाइनिंग एंड एनुअल फीस एक हज़ार रुपये होता है। एंड अगर आप Amazon, Book My Show, Clutfit, Flipkart, Myntra, Sony Liv, Swiggy, Tata Clicks, Uber and Zomato, इन सभी जगहों पे आप अगर ट्रांजेक्शन करोगे देन आपको सीधा सीधा पाँच परसेंट का कैशबैक फ्लैट मिल जाता है। एंड एक परसेंट का कैशबैक आप चाहे कहीं पे भी खर्च कर लो। एंड हर तीन महीने पे अगर आप एक लाख का खर्च कर लेते हैं तो एक हज़ार रुपये का गिफ्ट वाउचर भी मिलता है। सो, मैंने जो क्रेडिट कार्ड्स आपको बताए हैं मैक्सिमम यही सारे क्रेडिट कार्ड्स आपको ऑफर किए जाते हैं। सो, यहाँ पर आपको जो भी क्रेडिट कार्ड चाहिए उस क्रेडिट कार्ड के benefits को अच्छे से समझ के आप क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट करेंगे। एंड यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स दिखेगा, इस बॉक्स को टिक करके गेट दिस कार्ड पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर कंप्लीट आपको आपका ऑफिस का एड्रेस फिल करना है। देन थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे एंड यहाँ पर address line one, address line two and address line three के अंदर कंप्लीट एड्रेस फिल करेंगे। यहाँ पर आप पिन कोड फिल करेंगे अपने ऑफिस का या फिर बिजनेस का एंड यहाँ पर सिटी और स्टेट को आप सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपसे आपका एनुअल इनकम टैक्स रिटर्न पूछा जाता है, तो आप यहाँ पर साल में कितने रुपए का इनकम टैक्स रिटर्न भरते हैं वो आप अमाउंट यहाँ पर फिल करेंगे। एंड उसके बाद आपको सी के वाई सी डिटेल्स के अंदर first name, middle name and last name fill करना है। देन आपको यहाँ पर are you already registered for C K Y C का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप नो पे सेलेक्टेड रहने देंगे। एंड यहाँ पर भी आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, इसको भी आप क्लिक करके नो कर लेंगे। देन आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपसे केवाईसी करने के लिए बोला जाता है। आप अपने क्रेडिट कार्ड का केवाईसी कुल तीन तरीकों से कर सकते हैं। पहला Aadhaar based e KYC, video KYC. आप अपने क्रेडिट कार्ड का केवाईसी वीडियो केवाईसी के माध्यम से भी कर सकते हैं। दूसरा है बायोमेट्रिक यानी फिंगरप्रिंट के थ्रू भी कर सकते हैं, जिसमें इन बैंक का एक एम्प्लॉय आपके घर पे आएगा एंड आपका जो केवाईसी है वो करेगा। एंड तीसरा, आप अपने केवाईसी डॉक्यूमेंट्स को मैनुअली अपलोड करके भी यहाँ पर केवाईसी कर सकते हैं। सो, सबसे बेस्ट है कि आप पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करें क्योंकि इसमें आपका केवाईसी इंस्टेंट वीडियो कॉल के माध्यम से हो जाता है। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। देन यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशन के बॉक्स पर टिक करके प्रोसीड टू ई केवाईसी पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पर आपको आपका कंप्लीट आधार कार्ड का नंबर फिल करके गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। अभी आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ पर फिल करके वेरीफाई ई केवाईसी। अभी नेक्स्ट पेज में आपका आधार कार्ड वाला एड्रेस ऑटोमेटिक यहाँ पर डिटेक्ट हो जाएगा। अगर आपका आधार कार्ड वाला एड्रेस ही मेलिंग एड्रेस है तो यहाँ पर आप यस पे टिक रहने देंगे। अगर आप कोई दूसरा एड्रेस फिल करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके नो करेंगे एंड दूसरा एड्रेस फिल कर लेंगे। एंड उसके बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर स्टार्ट वीडियो केवाईसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आपसे आपका कैमरा, माइक्रोफोन एंड लोकेशन का परमिशन मांगा जाएगा, तो यहाँ पर परमिशन को आप अलाउ करेंगे। देन आपका एक वीडियो कॉल HDFC bank के एक एम्प्लॉय के साथ कनेक्ट हो जाएगा। वीडियो कॉल पे लाइव आपको अपना पैन कार्ड दिखाना होगा, आपको एक पेपर पे सिग्नेचर करके दिखाना होगा एंड आपका एक सेल्फी खींचा जाएगा एंड उसके बाद आपका जो वीडियो केवाईसी वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही आपका वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाता है, यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर आपको देखने को मिल जाता है एंड कहा जाता है कि सात से दस दिनों के अंदर आपका क्रेडिट कार्ड आपके घर के एड्रेस पे डिलीवर कर दिया जाएगा। एंड एक कंफर्मेशन मैसेज आपके मोबाइल नंबर पे भी सेंड किया जाता है एंड आपका जो वर्चुअल क्रेडिट कार्ड है यानी क्रेडिट कार्ड का नंबर वगैरह इंस्टेंट जनरेट हो जाता है एंड आपके ईमेल पे सेंड कर दिया जाता है। बेसिकली आपको अपने ईमेल को चेक करना है, वहां पर आप अपने credit card का वर्चुअल फॉर्मेट देख सकते हैं एंड यहां पर आप अपने credit card का नंबर वगैरह भी इंस्टेंट देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप HDFC bank के साथ एक credit card online apply कर सकते हैं एंड बनवा सकते हैं। उम्मीद यही करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, इस पर कमेंट कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।